नमस्कार दोस्तों, मैं विश्वेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम HCS के लिए Haryana Budget को पढ़ने वाले हैं। ये Lecture 2 रहेगा। लेक्चर फर्स्ट में मैंने बजट का बेसिक्स, कंसेप्ट्स, डेफिनेशंस समझा दिए थे। तो ये जो बेसिकली बजट के जो लेक्चर मैं बना रहा हूँ, इसमें पीपीटी जो है इंग्लिश मीडियम में रहेगी और जो मैं पढ़ाऊंगा, जो मैं बताऊंगा वो बाइलिंगुअल रहेगा। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ये कुछ बजट के बारे में जनरल फैक्ट्स हैं, वन लाइनर फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। हरियाणा का जो बजट है वो पेपरलेस बजट है और ये ट्वेल्थ मार्च ऑफ 2021 को जो हमारे सीएम हैं वो ही हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा पेश किया गया था। इसमें कोई भी नया टैक्स आप पर लगाया नहीं गया है। फोकस जो है हेल्थ सेक्टर पर है। हेल्थ सेक्टर में क्यों है? क्योंकि कोरोना आ गया है तो पब्लिक हेल्थ इन्वेस्टमेंट को हमें बढ़ाना है, तो तभी हमारी हेल्थ की जो सुविधाएं हैं, फैसिलिटीज हैं, वो बढ़ाई जा सकती हैं। एग्रीकल्चर क्या होता है? किसी भी इकोनॉमी का सबसे जो बेसिक सेक्टर होता है, जो प्राइमरी सेक्टर होता है, एग्रीकल्चर होता है। और इंफ्रास्ट्रक्चर पर, जैसे कि जब रिसेशन आ जाता है तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट घट जाती है और जो लोगों की जो इनकम है वो भी घट जाती है। तो उसमें जो गवर्नमेंट है अक्सर केन्स का मॉडल अपनाती है, ये इकोनॉमिस्ट हुए हैं और खुद इन्वेस्ट करती हैं। तो बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो जो हरियाणा की per capita income at current price है, ये लास्ट लेक्चर में मैंने करंट प्राइस और कांस्टेंट प्राइस बता दिया गया था। ये है two lakhs thirty nine thousand five hundred thirty five in two thousand twenty twenty one में, ठीक है। हरियाणा का जो बजट है, अगर हम पूरे कंट्री के जितने भी स्टेट्स हैं उनके बजट का साइज देखें तो उसमें फर्स्ट जो है यूपी है और हरियाणा थर्टींथ है। लास्ट बजट से तेरह परसेंट ज्यादा है। इस साल का बजट एक लाख पचपन हजार करोड़ का है, ठीक है। और एक जो इंपॉर्टेंट बात है, जो प्री बजट डिस्कशन होता है, हरियाणा ऐसा करने वाला पहला राज्य बना है, ठीक है। और देश की जीडीपी में हरियाणा की जीडीपी का साइज जो कंट्रीब्यूशन है 4.07% है। ये सब इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है। अब हम सेक्टर वाइज देखेंगे कौन सी नई स्कीम्स हैं और क्या-क्या प्रोविजंस बताए गए हैं। अब एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में देखेंगे एक नई स्कीम लॉन्च की गई है, हर खेत स्वस्थ खेत। इसका फोकस रहेगा सॉइल हेल्थ पे और हेल्थ के अकॉर्डिंग कौन सी फसल वहां उगाई जाए। तो इसके लिए 125 स्कूल एंड कॉलेज में सॉइल हेल्थ लैब को एस्टेब्लिश किया जाएगा। ये जो स्कीम है हर खेत स्वस्थ खेत जो स्कीम है, ये फार्मर्स को एंड टू एंड सॉल्यूशन, मतलब यहाँ से शुरुआत की फार्मर ने और यहाँ तक उसका काम रहता है, तो इसमें सारी जितने भी प्रोसेस हैं उन पर इनको डेडिकेट रहेगी, मतलब उनको डायरेक्शंस देगी कहाँ से सॉइल हेल्थ, सॉइल हेल्थ पता लग गया, अब हमें क्रॉप कौन सी उगानी है उसके बारे में बताएगी। अब क्रॉप कौन सी उगानी है उसके अकॉर्डिंग कौन से इनपुट यानी फर्टिलाइजर्स कौन से रहेंगे, कब कब कितना पानी देना है, ठीक है, कौन सा बीज यूज करना, उनके सबके बारे में बताई गई। अब फसल पक के तैयार हो गई है, हार्वेस्ट कर ली गई है। हार्वेस्ट के बाद प्रोसेस होता है उसके बारे में बताएगी। अब प्रोसेस भी कर लिया, उसके बाद अब किसान को अपनी फसल बेचनी है तो मार्केटिंग के बारे में बताएगी। ये आपको याद रखनी है। इसके लिए जो साइंस स्टूडेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। किस चीज की ट्रेनिंग दी जाएगी? सॉइल के सैंपल्स को टेस्ट करने की, वाटर के सैंपल को टेस्ट करने की। और आगे ये क्या करेंगे, जो फार्मर्स एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको ये सब बताएंगे, ठीक है। एक नया पोर्टल लॉन्च किया जाएगा एल्कलाइन एंड सलाइन सॉइल के लिए, ठीक है। जैसे आपने पीएच स्केल पढ़ा होगा, पीएच स्केल होता है जीरो टू फोर्टीन, सेवन पर न्यूट्रल, सेवन जीरो से सेवन तक एसिडिक और आगे सेवन टू फोर्टीन तक बेसिक होता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो एक नया पोर्टल बनाया जाएगा जो एल्कलाइन और सेलाइन सॉइल को चेक करेगा, ठीक है। और हरियाणा गवर्नमेंट ने टारगेट रखा है कि हम वन लाख एकड़ ऑफ लैंड को मतलब रिक्लेम कर लेंगे 2021 और 2022 में। इसके अलावा मार्च 2022 तक हजार एफपीओ मतलब हजार एफपीओ मतलब फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस बनाए जाएंगे। एक पहले से ही क्रॉप क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम चल रहा है, ठीक है। और जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है उसको रिवैम्प कर दिया गया। इस स्कीम को अब ऑप्शनल कर दिया गया कि कोई फार्मर लेना चाहे तो ले सकता है, ना लेना चाहे तो नहीं ले सकता है, ठीक है, उसकी मर्जी पर डिपेंड कर दिया गया। तो ये खरीफ 2020 का जो सीजन था उससे ये ऑप्शनल की गई थी। खरीफ की फसल कौन सी होती है? बेसिकली राइस हो गया, कॉटन हो गया, ये सब खरीफ की फसल है, ठीक है। रबी की फसल में आपका आएगा व्हीट हो गया, ठीक है, मस्टर्ड हो गया, ये सब रबी की फसल आएंगे। जब एग्रीकल्चर ऑफ हरियाणा करेंगे जब इसे डिटेल में करेंगे। इसके अलावा आपने देखा होगा एक जो हमारे यहाँ क्रॉप रेसिड्यू की प्रॉब्लम बहुत आ रही है, फार्मर्स उसे जलाते हैं, खासकर पैडी के रेसिड्यूज को जलाते हैं, उसकी वजह से पोल्यूशन बढ़ता है, ठीक है। अब उसके सॉल्यूशन के लिए हरियाणा में सौ कंप्रेस बायोगैस और बायोमास प्लांट्स लगाए जाएंगे, ठीक है। ये किसकी हेल्प से? जो हमारी union ministry of petroleum and natural gas है उसकी हेल्प से ये लगाए जाएंगे। ये आपको याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और जैसा कि हमको पता है कि हरियाणा में जो ग्राउंड वाटर का लेवल है वो नीचे की तरफ जाता जा रहा है। वो नीचे की तरफ क्यों जा रहा है कि हरियाणा में पैडी का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा किया जाता है, पैडी की फसल को बहुत ज्यादा उगाया जाता है। क्यों उगाया जाता है पैडी की फसल को? क्योंकि ये सबसे ज्यादा प्रॉफिट देती है और इसकी जो सेल है एमएसपी पर वो भी श्योर है। तो इसीलिए फार्मर जो हैं हमारे हरियाणा के वो पैडी का ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करते हैं। अब ग्राउंड वाटर की प्रॉब्लम हरियाणा में आ रही है, तो अब हरियाणा सरकार क्या चाहती है कि हरियाणा में क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन हो जाए। क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन होने का मतलब है कि ऐसी क्रॉप्स को हरियाणा के फार्मर उगाएं जो क्रॉप वाटर को कम यूज करती हो, चाहे ग्राउंड वाटर हो, ठीक है, या रेन वाटर हो, ठीक है। अब उसके लिए अब आपको क्या करना है, अब फसल ए से लेकर आपको इनको फसल बी पर स्विच करवाना है फार्मर्स को, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ इंसेंटिव्स देने पड़ेंगे। तो उसके लिए सात हजार रुपए पर एकड़ इंसेंटिव दिए जाएंगे, ठीक है। अब इसके अलावा 2021 और 22 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें हरियाणा सरकार ने टारगेट रखा है कि जो जितना पैडी कल्टीवेशन होता है उसको दो लाख एकड़ से रिड्यूस करना है। मतलब मान लीजिए पहले सात लाख एकड़ से हो रहा है तो हमें 2022 के एंड तक, मार्च 2022 तक उसे पांच लाख एकड़ पर लाना है, मतलब दो लाख एकड़ को रिड्यूस करना है। इसके अलावा हरियाणा जीरो बजट फार्मिंग के मॉडल को, ऑर्गेनिक नेचुरल फार्मिंग के मॉडल को अपना रही है। इसके लिए वन लाख एकड़ का लक्ष्य अगले तीन सालों के लिए रखा गया है, ठीक है। इसके अलावा नई स्कीम आई है किसान मित्रा योजना। ये क्या है, basically financing services to farmers, ठीक है। एक तरह से आप financial inclusion of farmers scheme बोल सकते हैं। इसके लिए थाउजेंड फार्मर एटीएम लगाई जाएंगी with partnership of the banks, ठीक है। एक India international horticulture market I I H M बनेगी, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट के गन्नौर एक शहर है वहां पर ये बनाई जाएगी, ठीक है। और इसके अलावा Haryana agro industries corporation limited जो 1967 में बनाया गया था, ये क्या करेगा, ये 2000 रिटेल स्टोर खोलेगा हरियाणा के हर जिले में ये स्टोर खोला जाएगा। किसके लिए, non perishable package consumer goods के लिए खोला जाएगा। अब चलते हैं आगे। ई नैम एक स्कीम है, ठीक है, जो 81 एपीएमसी, एपीएमसी क्या होता है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी, सरकारी मंडियां, इनमें अप्लाई किया जा चुका है। अब 32 जो रहती हैं उनमें भी ये अप्लाई कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये लाइव स्टॉक के लिए क्रेडिट देने के लिए, लोन देने के लिए पशुधन किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम्स लॉन्च की गई है, ठीक है। हरियाणा में जैसे आपको पता होगा, हरियाणा का जो किसान है वो एग्रीकल्चर भी करता है और साथ में पशु भी रखता है, मतलब डेयरी भी करता है। और हरियाणा में डेयरी में बेसिकली आपको भैंस देखने को मिलेंगी, ठीक है। अगर किसी दूध देने वाली भैंस की मृत्यु हो जाती है तो हरियाणा गवर्नमेंट अस्सी हजार रुपए एज ए कंपनसेशन अपनी तरफ से किसान को देगी, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा सरकार ने अब लाइव स्टॉक सेक्टर में भी इंश्योरेंस को लाने का प्लान किया है। तो इसके लिए योजना जो है, स्कीम जो है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय सामूहिक पशुधन बीमा योजना, ठीक है। ये insurance scheme for the animals livestock sector है। तो हरियाणा में जैसे आपका आधार कार्ड होता है उसी तरह ट्वेल्व डिजिट्स का आईडी है एनिमल्स के लिए, और इसमें हंड्रेड रुपीज प्रीमियम आपको इंश्योरेंस को देना होगा। जैसा कि अभी कोरोना चल रहा है, कोरोना किसमें है, कोरोना ह्यूमन बींग्स में, उसी तरह पशुओं में भी, एनिमल्स में भी बीमारी आती रहती है। उसके लिए three biosafety level laboratories Haryana में एस्टेब्लिश की जाएंगी, जिसमें बेसिकली एवियन इन्फ्लुएंजा और अदर पोल्ट्री डिजीज के लिए। सिटीज इंपॉर्टेंट हैं हिसार में, सोनीपत में और पंचकुला में। गौशाला के लिए इस बजट में 50 करोड़ रुपीस को प्रोविजन किया गया है। अब चलते हैं आगे। आगे अब जो फिशरी सेक्टर है, ठीक है, फिशरी सेक्टर से फार्मर्स को है ना एडिशनल इनकम हो सकती है, इसीलिए यूनियन गवर्नमेंट हो चाहे चाहे हरियाणा गवर्नमेंट हो, वो इस सेक्टर पर काम कर रही है। अभी यूनियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक न्यू स्कीम लॉन्च की थी, ठीक है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना स्कीम, ठीक है, PMMSY। इसके लिए हरियाणा क्या करेगा, जो सेलाइन अफेक्टेड एरिया है वहां तो 1090 हेक्टेयर्स एरिया को डेवलप किया जाएगा और जहां फ्रेश वाटर है वहां पर 5000 हेक्टेयर्स को डेवलप किया जाएगा। और ये टाइम ड्यूरेशन रहेगा 2021 से लेकर, ठीक है, 2025 तक, ये याद करना है। इसके लिए हरियाणा क्या करेगा, 10 स्मॉल फिश फीड प्लांट यहाँ हरियाणा में एस्टेब्लिश किए जाएंगे। और पहले से ही दो लार्ज फिश फीड मिल प्लांट चल रही हैं, एक है करनाल में और एक है चरखी दादरी। चरखी दादरी आपको याद रखना है हरियाणा का डिस्ट्रिक्ट है, इसे भिवानी से बाइफर्केट करके बनाया गया है। इसके अलावा श्रिम्प कल्चर, श्रिम्प कल्चर को बूस्ट करने के लिए हरियाणा में एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जाएगा, गढ़वा विलेज जो भिवानी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, और ये सलाइन अफेक्टेड एरियाज में श्रिम्प कल्चर को हरियाणा सरकार बूस्ट करने वाली है। अब चलते हैं आगे। आगे आता है साउदर्न हरियाणा। साउदर्न हरियाणा महेंद्रगढ़ हो गया, रेवाड़ी हो गया, ये साउदर्न हरियाणा का एरिया। इसमें एक न्यू प्लांट, मिल्क प्लांट लगाया जाएगा। किसके लिए, मतलब यहाँ से साउदर्न हरियाणा में एक तो इनकम बूस्ट हो, क्योंकि यहाँ क्या है, वाटर की शॉर्टेज है। वाटर की शॉर्टेज होने से एग्रीकल्चर इतनी इनकम नहीं है, ठीक है। इसीलिए हरियाणा क्या है, जो एग्रीकल्चर की सब्सिडरी एक्टिविटीज हैं उनको यहाँ प्रमोट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ न्यू मिल्क प्लांट लगाया जाएगा जो एनसीआर में मिल्क को ट्रांसफर करेगा, मतलब सप्लाई करेगा, जिससे यहाँ के किसान की इनकम बढ़ेगी। हरियाणा गवर्नमेंट और जो यूनियन गवर्नमेंट है वो फार्मर्स की डबल इनकम करनी है, उसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। इसीलिए ये सब जो अलाइड एक्टिविटीज हैं इन पर इतना फोकस किया जा रहा है। एक जो है मिल्क चिलिंग प्लांट कहाँ लगाया जाएगा, एक सेरला गांव पड़ता है लोहारू तहसील में, जो भिवानी डिस्ट्रिक्ट में, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा लाहरू लोहारू में ही बकरी रिप्रोडक्शन सेंटर, मतलब बकरी प्रजनन केंद्र भी स्थापित किया जाएगा। ये सब फैक्ट्स आपको याद रखने। अब चलते हैं आगे। आगे अब आता है next sector, social welfare sector, ठीक है। इसमें सबसे मेन है जो वृद्ध अवस्था पेंशन है, ओल्ड एज पेंशन है, उसे पच्चीस सौ रुपए कर दिया गया है, पहले बाईस सौ पचास रुपए पर मंथ थी, ठीक है। एक जो मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना है उसे सिंप्लीफाइड कर दिया गया है, ठीक है। अब शेड्यूल कास्ट के जो लोग जिनको अपने केस हो गए हैं, प्रॉपर्टी के केस हो गए हैं, रिजर्वेशन के केस हो गए हैं, उनके लिए पहले ग्यारह हजार रुपए दिए जाते थे, अब बाईस हजार रुपए हरियाणा सरकार उन्हें देगी, ठीक है। एक आपने अभी देखा होगा परिवार पहचान पत्र चल रहा है, फैमिली आईडी कार्ड, ठीक है। उसी को देखते हुए एक अम्ब्रेला स्कीम आई है। अम्ब्रेला स्कीम क्या होती है, सब स्कीम्स जिसमें क्लब कर दी जाती है उसे अम्ब्रेला स्कीम बोलते हैं।
तो उस अम्ब्रेला स्कीम का नाम है मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान अभियान। इसमें क्या है बेसिकली, इसमें है कि हर साल हमें एक लाख परिवार, एक लाख परिवार हैं, उनको गरीबी से बाहर निकालना है। गरीबी से बाहर निकालने का मतलब है कि उनकी एनुअल इनकम को 1.80 लाख करना है, ठीक है। अब ये इस अभियान के तहत, मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान अभियान के तहत जो फैमिली है वो कैसे वेरीफाई की जाएंगी, वो परिवार पहचान पत्र के थ्रू वेरीफाई की जाएंगी, ठीक है। इसमें प्रति ईयर वन लाख फैमिलीज को लेने का टारगेट है, बट 2021-22 के लिए टू लाख फैमिलीज को आइडेंटिफाई किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा वन लाख जॉब्स को दिया जाएगा हरियाणा के जो यूथ हैं प्राइवेट सेक्टर में 2021-22 में। अब चलते हैं आगे। आगे आता है एजुकेशन सेक्टर। एजुकेशन क्या है? एजुकेशन किसी भी कंट्री, किसी भी स्टेट को उसका भविष्य सुनिश्चित करने के लिए, अच्छा करने के लिए एजुकेशन सबसे बड़ा टूल है, सबसे बड़ा मीन्स है। तो अब क्या किया जाएगा, 4000 प्ले स्कूल खोले जाएंगे, 500 क्रच खोली जाएंगी और डिजिटल लर्निंग। ये क्या है, कोविड नाइनटीन में स्कूल बंद हो गए हैं और घरों में आपने देखा होगा छोटे बच्चे या चाहे बड़े बच्चे हो या आपके फैमिली में कोई टीचर हो, वो डिजिटल एजुकेशन दे रहे हैं और बच्चे डिजिटल एजुकेशन ले रहे हैं। इसके लिए हरियाणा गवर्नमेंट 700 करोड़, ठीक है, इन्वेस्ट करेगी डिजिटल लर्निंग के लिए। और इसके अलावा फ्री एजुकेशन टू एवरीवन, चाहे वो किसी भी जनरल क्लास का हो, ओबीसी का हो या एससी का हो, फ्रॉम क्लास 9 टू 12। इसके अलावा क्वालिटी एजुकेशन एंड अपॉर्चुनिटीज के लिए हरियाणा सरकार 192 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी। एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे आपने स्पेशल इकोनॉमिक जोन सुने होंगे, उसी तरह हरियाणा सरकार स्पेशल एजुकेशन जोन्स बनाएगी टारगेटेड ग्रुप्स के लिए। टारगेटेड ग्रुप्स कौन से होते हैं, जिनको एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली, स्पेशली गर्ल्स हो गया, एससी हो गया, या माइग्रेंट होते हैं जो इधर से उधर, ठीक है, एक कुछ घुमंतु प्रजातियां होती हैं, उनके बच्चों को एजुकेशन नहीं मिल पाती है। तो इसके लिए जेंडर इंक्लूजन फंड GIF बनाया जाएगा गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए, ताकि उनको SEZ में जो पढ़ रही हैं उनको हेल्प की जा सके, फाइनेंशियल हेल्प। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 114.52 करोड़ रुपीस इसके लिए हरियाणा सरकार रखे हैं, ठीक है। एक कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी में और MDU रोहतक यूनिवर्सिटी में KG to PG, KG to PG ये स्कीम है, मतलब बच्चा केजी में आए तो वहां पर पीजी तक ही पढ़े, kindergarten to post graduate education at KUK and MDU university. अब चलते हैं आगे। अब एक सुपर हंड्रेड आपने सुना होगा, बिहार में एक सुपर फिफ्टी जिन पर मूवी भी बनी थी, ठीक है। उसी को फॉलो करते हुए हरियाणा सरकार ने पहले रेवाड़ी और पंचकुला में सुपर हंड्रेड ट्रेनिंग सेंटर स्टूडेंट्स के लिए खोले थे। यहाँ पर IITs के लिए, नीट के लिए कोचिंग दी जाती है। अब उन्हीं को आगे हिसार और करनाल में भी खोला जाएगा। मानेसर में एक इंजीनियरिंग कॉलेज बनाया जाएगा। मानेसर किसमें पड़ता है? गुरुग्राम में, ठीक है, और ये नगर निगम है।
ठीक है। तो गुरुग्राम जो है हरियाणा का पहला जिला है जहां पर दो नगर निगम है, एक मानेसर और एक खुद गुड़गांव। इसी के आगे तीन आईटीआई इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स खोले जाएंगे, फरीदाबाद के गांव में, करनाल के गांव में और सिरसा के गांव में। गांव जो है, विलेज जो है वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, वो एचएसएससी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो एक आपके लिए मैं विशेष रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप वीडियो को पॉज कीजिए और फिर खुद के अपने सेल्फ हैंड रिटन नोट्स बनाइए और इन हैंड रिटन नोट्स को बार बार रिवाइज करते रहिए, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं आगे। आगे अब हेल्थ सेक्टर, कोरोना को देखते हुए health sector is very very important, ठीक है। हरियाणा सरकार ने योगशालाज खोली हुई है, ठीक है। उसमें क्या किया जाएगा, हजार तो आयुष असिस्टेंट और बाईस आयुष कोच को भर्ती किया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा सरकार की योजना है कि हर डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज यानी कि जीएमसी खोला जाए, यमुनानगर में, जींद में, महेंद्रगढ़, फरीदाबाद, कैथल, सिरसा। इसमें से कुछ योजनाएं पिछले बजट की होती हैं, कुछ न्यू होती हैं, ठीक है। और जो university of health sciences in Karnal है, जो कुटैल में पड़ती है, उसका रीनेम कर दिया जाएगा Pandit Deendayal Upadhyay university of health sciences, ठीक है। इसके अलावा भिवानी में एक एग्जिस्टिंग सिविल हॉस्पिटल है, ठीक है, उसका नाम चेंज किया जाएगा doctor Mangal Sen government medical college in Bhiwani, ठीक है। इसके अलावा फरीदाबाद के कॉलेज में एक Shri Atal Bihari Vajpayee government medical college इसका नाम होगा। ये पूछ सकता है कि Atal Bihari Vajpayee government medical college कहाँ है, फरीदाबाद, हिसार, भिवानी, रोहतक, ऐसे करके। एक ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी ये किसके लिए, कैंसर से रिलेट होता है। तो अग्रोहा में मेडिकल कॉलेज है जो हिसार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो वहां ऑन्कोलॉजी सेंटर को हरियाणा गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करेगी। अब चलते हैं आगे। एक Hasan Khan Mewati government medical college है नूह डिस्ट्रिक्ट में। हसन खान मेवाती कौन है, जिन्होंने मुगल्स आर्मी से लड़ाई की थी, ठीक है, उनके नाम पर ये कॉलेज वहां पर है। अब इसी कॉलेज में एक डेंटल कॉलेज भी बनाया जाएगा, ये याद रखना है। नर्सिंग इंस्टीट्यूट्स बनाए जाएंगे फरीदाबाद में, रेवाड़ी में, कैथल में, कुरुक्षेत्रा में, पंचकुला में। अभी जो सिविल हॉस्पिटल्स हैं उनकी बेड कैपेसिटी को दो सौ तक बेड की कैपेसिटी तक लेकर जाया जाएगा। इसके अलावा thousand health and wellness centres, ये किसके तहत हो रहा है ये काम, ये जो new health policy by union government आई थी, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हो रहा है, और आयुष्मान भारत स्कीम है उसके अकॉर्डिंग हो रहा है। आयुष्मान भारत में एट मोर कैटेगरीज को भी इंक्लूड कर लिया जाएगा। ये जो सब कैटेगरीज हैं जो आठ हैं वो आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है आयुष्मान भारत स्कीम क्या है, ये हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स क्या है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं आगे। अब अर्बन डेवलपमेंट मतलब शहरी विकास के लिए क्या करेगी। अब हरियाणा गवर्नमेंट शहरी विकास के लिए एक परफॉर्मेंस इंडेक्स लाने की सोच रही है, ठीक है। इसके अलावा पिंजौर और गुरुग्राम को फिल्म शूटिंग हब्स के तौर पर डेवलप किया जाएगा।
पंचकुला को एज ए सोलर सिटी और ग्रीन सिटी के तौर पर डेवलप किया जाएगा। एक ग्लोबल सिटी बनाई जाएगी हजार एकड़ में गुड़गांव के मानेसर नामक शहर में। हरियाणा में दो नई स्मार्ट सिटी बनेंगी, हिसार और पंचकुला। ठीक है, एक फीमेल आईआरबी, आईआरबी क्या होता है, ये रिजर्व बटालियन होती है, गुरुग्राम में होगा। एक female police training camp Hisar में बनाया जाएगा। और कुरुक्षेत्रा के लिए दिव्य कुरुक्षेत्रा करके एक नई स्कीम लाई जाएगी। ये ऑप्शन में आपसे पूछ सकता है कि कुरुक्षेत्रा के लिए कौन सी स्कीम लाई गई, दिव्य कुरुक्षेत्रा, उत्थान कुरुक्षेत्रा, नया कुरुक्षेत्रा, नन ऑफ these, ऐसे करके आपसे पूछ सकता है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है HCS 2021 prelims के लिए। ठीक है, अब चलते हैं आगे। आगे आता है ट्रांसपोर्ट सेक्टर। ट्रांसपोर्ट सेक्टर में क्या है, 800 नॉन एसी बस को खरीदेंगे जो बी एस सिक्स नॉर्म्स आए हैं उसके तहत ये खरीदे जाएंगे। और जो हरियाणा के चार एयरपोर्ट्स हैं वहां नाइट लैंडिंग फैसिलिटीज को बनाया जाएगा, हिसार में, पिंजौर में, करनाल में और नारनौल में। ठीक है, एक रिंग रोड बनाने की सोचा जा रहा है अंबाला शहर में और भिवानी शहर में। रिंग रोड क्या होता है, जैसे ये शहर है, यहाँ बहुत ज्यादा कंजेशन, भीड़ भाड़ हो गई, तो इसके चारों तरफ रिंग रोड बना दो, जैसे दिल्ली में आपने सुना होगा आउटर रिंग रोड और ये सब। ठीक है, एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा। कैसे, जो जीटी रोड की बेल्ट है उसे राजस्थान से कनेक्ट करने के लिए एक्सप्रेस वे बनाए जाएंगे। अब ये पानीपत से डबवाली तक होगा, कहाँ कहाँ से गुजरेगा, सफीदों, उचाना, भूना, रतिया और कालावाली से। एक फ्लाइट ट्रेनिंग स्कूल भिवानी में बनाया जाएगा। अब आर्ट एंड कल्चर में क्या कर रहा है हरियाणा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लोकेशन है जिनका बजट में मेंशन किया गया। मैंने ये बजट द हिंदू न्यूज़पेपर से, इंडियन एक्सप्रेस से, द ट्रिब्यून से और इसके अलावा हिंदुस्तान और दैनिक भास्कर और इसके अलावा तीन बुक से और कंपाइल करके मैं आपको बना रहा हूं। ठीक है, ये कुछ लोकेशन बजट में दी गई है। लोहारू का फोर्ट और तिगड़ाना एक गांव पड़ता है जो हड़प्पा साइट है, ये भिवानी डिस्ट्रिक्ट में है। फतेहाबाद में आपने एक भट्टू नामक शहर सुना होगा, वहां करनकोट नामक एक साइट है, फतेहाबाद में है ये। रानी की छतरी बल्लभगढ़ फरीदाबाद में है। ठीक है, अब बल्लभगढ़ का नया नाम क्या है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। बल्लभगढ़ का शेर किसे बोला जाता है ये आपको कमेंट सेक्शन, तो ये दो क्वेश्चन आपके लिए हैं। नूह डिस्ट्रिक्ट में ओल्ड तहसील बिल्डिंग है, टॉम कॉम्प्लेक्स है तावड़ू का और चूहीमल की छतरी है। ठीक है, एक किला जफरगढ़ है जींद में। लाल मस्जिद कहाँ पड़ती है, झज्जर डिस्ट्रिक्ट में है। बागा वाली कोटी ये दुजाना गांव है, झज्जर डिस्ट्रिक्ट में है। और ये कैथल फोर्ट है, कैथल में है। ठीक है, इनको क्या दिया गया, इनको प्रो, इनको प्रोटेक्टेड साइट्स का दर्जा दिया गया, प्रोटेक्टेड साइट्स का दर्जा दिया गया। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड्स है और ये सारी लोकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपको ये अपने हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, रिवाइज करना है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। आगे इरिगेशन, सिंचाई और फ्लड कंट्रोल के लिए क्या कर रहे हैं। ठीक है, इसके लिए ना आदि बद्री डैम, सोम सरस्वती बैराज और सोम सरस्वती रिजर्वायर, ठीक है, ये सब इनके लिए प्रोजेक्ट लाए जाएंगे, ठीक है। और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी रहेगी 1680 हेक्टेयर रहेगी मीटर्स, ठीक है। पोस्ट मानसून, पोस्ट मानसून क्यों बोला गया है? मानसून में तो वैसे ही जो वाटर लेवल है, जो बैराज हो या डैम हो, उनमें बढ़ जाता है, तो हमें उसके बाद भी हरियाणा के लिए पानी चाहिए, तो हमें देखना होता है कि बारिश के बाद यानी कि पोस्ट मानसून के बाद कितनी हमें वाटर लेवल चाहिए, उस हिसाब से हम ये गवर्न करते हैं और फिर उस हिसाब से हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सोम रिवर के बारे में जान लेते हैं। सोम रिवर जो है यमुना की ट्रिब्यूटरी है, इसका ओरिजिन आदि बद्री के पास शिवालिक हिल्स है यमुना नगर से होता है। इस पे एक पथराला बैराज 1875 में दादूपुर नामक जगह जो यमुनानगर में पड़ती है वहां पर इस पर बनाया गया था, ठीक है। जो सोम रिवर है वेस्टर्न यमुना कनाल से मिलती है, कैसे है? जैसे यमुना आ रही है, ठीक है, ताजे वाला बैराज और हथीनी कुंड बैराज सुनांगे, यहाँ से दो कैनाल चलती हैं, ये वेस्टर्न जो हरियाणा में है, ये ईस्टर्न ये यूपी में है, ठीक है। ये कहाँ? दिल्ली में ओखला से मिलती है, ठीक है। तो ये जो वेस्टर्न यमुना कनाल है इसे फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। तुगलक डायनेस्टी का खिलजी डायनेस्टी के बाद आती है, ठीक है। खिलजी डायनेस्टी 1320 में खत्म हो जाती है, उसके बाद तुगलक डायनेस्टी आती है। इसमें गयासुद्दीन तुगलक हो गए, आपके मोहम्मद बिन तुगलक हो गए, फिरोज शाह शाह तुगलक हो गए। एक क्वेश्चन मैं आपके लिए दे रहा हूँ, 1398 में जब तैमूर इन्वेजन इंडिया में होता है तो उस टाइम तगलुक तुगलक डायनेस्टी के कौन से किंग होते हैं जो इंडिया पर रूल कर रहे होते हैं, ठीक है। ये दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टी है, स्लेव डायनेस्टी है। अब चलते हैं आगे। अब क्या कर रहे हैं, एक होता है डाउनस्ट्रीम, एक होता है अपस्ट्रीम, ठीक है। अपस्ट्रीम ऊपर वाला एरिया, ये जो बैराज हो गई, अब इसके बाद डाउनस्ट्रीम एरिया। जो हथीनी कुंड बैराज है इसके अपस्ट्रीम एरिया में, इससे पहले वाले एरिया में पोंटा साहिब से लेकर कलेसर में एक डैम बनाया जाएगा जिसमें फ्लड वाटर को स्टोर किया जाएगा, ठीक है। ताजेवाला बैराज जो है 1832-33 में बनना शुरू हुई थी और 1873 में ओपन हुई थी। कहाँ पड़ती है ये? यमुनानगर में, ठीक है। यहाँ से वेस्टर्न यमुना कैनाल और ईस्टर्न यमुना कैनाल निकलती है, ठीक है। एक सिरसा कैनाल है जो इंद्री नामक स्थान से बन निकलती है, अठारह सौ नवासी से लेकर अठारह सौ पिचानवे तक बनी और अठारह सौ छियानवे में इसमें पानी शुरू हो गया था, ठीक है। ये वेस्टर्न यमुना कैनाल से ही निकलती है। अब ताजे वाला बैराज जो था पुराना हो गया था, अब नई नीड्स आ गई थी, तो उसके लिए एक नया कुंड बैराज बनाया गया जिसे हथीनी कुंड बैराज बोलते हैं। उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक ये बना था और निन्यानवे में इसने काम करना शुरू कर दिया था, ठीक है। इसके अलावा मेवात एरिया में वाटर रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए बादली जो गुड़गांव में एक जगह पड़ती है वहां से मेवात फीडर कैनाल बनाई जाएगी, हंड्रेड क्यूसेक पानी इसमें रहेगा।
और एज यूजुअल हर बजट की तरह हंड्रेड करोड़ एस वाई एल के सतलुज यमुना लिंक के लिए। किसी सेपरेट लेक्चर में जब ड्रेनेज सिस्टम ऑफ हरियाणा करेंगे, उसमें रिवर्स करेंगे, तो मैं एस वाई एल को आपको डिटेल में विद मैप्स करवा दूंगा, ठीक है। अब चलते हैं आगे। जैसा कि आपको पता हरियाणा स्पोर्ट्स हब है, किस किस में, एक तो बॉक्सिंग में है, एक रेसलिंग में है, अभी और स्पोर्ट्स में भी हरियाणा जैसे शूटिंग में हो गया, एथलेटिक्स में हो गया, क्रिकेट में अभी एक शेफाली नाम की लड़की है, रोहतक की है, जिसे लेडी सहवाग बोला जाता है, ठीक है, उसमें भी, ठीक है। तो अभी क्या किए जाएंगे, खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगे, हरियाणा में होंगे, ये पंचकुला में होंगे। पंचकुला में ताऊ देवीलाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है, ये याद रखना। तो यहाँ पर hockey, football, basketball and volleyball के नए ग्राउंड बनाए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा स्पोर्ट्स इंजरी स्पोर्ट्स प्लेयर को होती रहती है, उसके लिए रिहेबिलिटेशन सेंटर हरियाणा में बनाए जाएंगे। तो स्टेट लेवल का बनेगा पंचकुला में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा चार डिविजनल बनेंगे, रोहतक में, गुरुग्राम में, करनाल में और हिसार में। एक बात, हरियाणा से बहुत सारे प्लेयर्स ओलंपिक के लिए, एशियाड के लिए, कॉमनवेल्थ के लिए क्वालिफाई करते हैं। तो हरियाणा सरकार अब क्या करेगी, पांच लाख रुपए एडवांस में देगी जो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं, ताकि उनको किसी भी प्रकार का फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट ना आए, अपनी तैयारियों को वो जोर से कर सकें और देश के लिए मेडल जीत सकें। और जो पहले डाइट के लिए डेढ़ सौ रुपए मिलते थे, अब उसको ढाई सौ रुपए पर डे कर दिया गया। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। अब चलते हैं आगे। आगे ये देखिए दो हज़ार बीस इक्कीस में सेक्टर वाइज कंट्रीब्यूशन देख लीजिए, मतलब आउट ऑफ हंड्रेड 50.6 सर्विस सेक्टर है हरियाणा में, 32.8 मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है और 16.6 एग्रीकल्चर सेक्टर। ये पहले से कम हो गया है। और ये जीएसडीपी ग्रेड रेट देख लीजिए, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, और इंडिया की होगी जीडीपी, ठीक है। तो इंडिया की तो माइनस एट पॉइंट जीरो मतलब ठीक है कम हो रही है, हरियाणा की है माइनस फाइव पॉइंट सेवन। ये सिर्फ इतना याद रखना है, अगर एब्सोल्यूट फिगर याद भी ना रहे, एमसीक्यू में पूछ ले कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है उसमें डिक्रीज और हरियाणा की जो जीएसडीपी ग्रोथ रेट है उसमें डिक्रीज किसमें कम है या किसमें ज्यादा है, ठीक है। इंडिया में ज्यादा है, हरियाणा में कम है, ठीक है। तो इसी तरह इन दो लेक्चर में, पहले लेक्चर में मैंने बजट के बेसिक कंसेप्ट्स बताए थे, जो उससे टर्मिनोलॉजी होती है उसको एक्सप्लेन किया था, और सेकंड लेक्चर जो ये वाला लेक्चर, इसमें स्कीम्स बता दी हैं, एलोकेशन सेक्टर वाइज बता दिए हैं, और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो मैंने आपको बता दिए। तो इन दो लेक्चर्स के साथ haryana ka budget जो स्पेशली HCS 2021 के लिए है और इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर कंप्लीट होता है। जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा मैं बर्थ ऑफ हरियाणा को इसी तरह बहुत डिटेल में कवर करवाऊंगा, ठीक है। और हिस्ट्री और ज्योग्राफी के लेक्चर भी जल्द ही आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में HCS की prelims के लिए तैयारी करने में प्रॉब्लम आ रही हो तो उसमें आप तीन काम कर सकते हैं। या तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिए किस चैप्टर पे या किस टॉपिक पर आपको लेक्चर चाहिए। मैंने इसके लिए Telegram में एक ग्रुप बनाया है जहां मैं एमसीक्यू डालता रहता हूं, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया है, ठीक है। तो आप मुझे यहाँ पर चाहे Telegram पर मैसेज कर दीजिए या व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए या कमेंट सेक्शन में मैसेज कर दीजिए। मेरा पर्सनल Whatsapp Number है triple nine two zero one seven one seven zero. मैंने पहले ही अटेम्प्ट में अपना HCS क्वालिफाई कर दिया था, इसीलिए मैं ये अपने शौक के लिए और जो लोग तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, उनकी फ्री ऑफ कॉस्ट हेल्प करने के लिए मैं लेक्चर बनाता रहता हूँ।